जहां कत्ल किसी और का करना था, लेकिन कंफ्यूजन में कातिलों ने एक एक कर तीन ऐसे लोगों की जान ले ली जिनका ना तो इनसे कोई लेना देना था और ना ही कोई दुश्मनी थी। कई बार इंसान करना कुछ चाहता है, लेकिन हो कुछ और जाता है। लेकिन यदि कोई ये कहे कि कंफ्यूजन में ही उसने तीन कत्ल कर डाले, तो इसे आप क्या कहेंगे? जुर्म की ये रोंगटे खड़े कर देने वाली कहानी कुछ ऐसी ही है। ये तीन लोग इसलिए मारे गए क्योंकि एक दिन पहले उनकी ट्रेन छूट गई थी। आज की सच्ची घटना Karnataka के गदग शहर की है। अठारह अप्रैल 2024 की देर रात करीब सवा दो बजे दासर गली में रहने वाले लोगों को अचानक एक घर से चीखने चिल्लाने की आवाज सुनाई देने लगती है। ये घर किसी और का नहीं बल्कि गदग बेटगेरी नगर पालिका के वाइस प्रेसिडेंट प्रकाश बकाले का था। चीखने वालों में खुद प्रकाश और उनकी पत्नी सुनंदा शामिल थीं। दोनों की चीख इतनी भयानक थी कि लोगों को समझ में आ जाता है कि बकाले परिवार के साथ कोई ना कोई अनहोनी जरूर हो रही है। आनन फानन में घर के बाहर मोहल्ले वालों की भीड़ जमा होने लगती है। देखते ही देखते पुलिस की टीम मौके पर आ पहुंचती है, लेकिन जैसे ही पुलिस बकाले परिवार के इस मकान में दाखिल होती है, उसके कदम ठिठक जाते हैं। चारों ओर खून ही खून था। कुछ मिनटों के अंदर इस घर में चार चार लोगों का कत्ल हो चुका था। बकाले परिवार के 27 साल के बेटे कार्तिक और तीन रिश्तेदार परशुराम हदीमानी, उनकी पत्नी लक्ष्मी हदीमानी और उसकी 16 साल की बेटी आकांक्षा। लेकिन इतनी भयानक वारदात के बावजूद प्रकाश और सुनंदा बकाले की जान बच गई थी। पुलिस भी उनको जिंदा देख हैरान थी। दरअसल जब कातिलों ने इस घर पर धावा बोला तो बकाले दंपत्ति ग्राउंड फ्लोर पर अपने बेडरूम में सो रही थी, जबकि हदीमानी परिवार ऊपर की मंजिल पर सो रहे थे। हमलावर सीधे फर्स्ट फ्लोर की एक खिड़की से पहली मंजिल पर पहुंचे और वहां सो रहे हदीमानी परिवार को टारगेट कर दिया। कुछ मिनटों के अंदर इस घर में चार चार लोगों का कत्ल हो चुका था। बकाले दंपत्ति ने जैसे ही दरवाजा पीटने की आवाज सुनी तो उन्होंने दरवाजा अंदर से बंद कर लिया और वहीं से चीख चिल्लाकर लोगों से मदद मांगने लगे। खुद प्रकाश बकाले ने अपने कमरे से ही मदद के लिए पुलिस को भी फोन किया, लेकिन जब तक पड़ोसी कुछ समझ पाते, पुलिस तुरंत मौका ए वारदात पर पहुंची। कातिल इस मकान के फर्स्ट फ्लोर पर चार लोगों की जान लेकर फरार हो चुके थे। पुलिस जब मौके पर पहुंची तो पूरा घर खून से सना हुआ था, खासकर पूरा का पूरा फर्स्ट फ्लोर। घर के सामान भी बिखरे हुए थे। पुलिस और पड़ोसियों को देखने के बाद ही खुद बकाले दंपत्ति भी अपने कमरे से बाहर निकले थे। रात करीब सवा दो बजे प्रकाश और सुनंदा ने किसी के दरवाजा पीटने की आवाज सुनी तो उनको शक हुआ तो उन्होंने दरवाजा अंदर से बंद कर लिया और वहीं से चीख चिल्लाकर लोगों से मदद मांगने लगे। पुलिस को लगा कि इस वारदात के पीछे डकैतों के किसी गिरोह का हाथ हो सकता है। खैर, इस मामले की जांच के लिए पुलिस ने कई टीमें बनाई और सभी टीमों को अलग अलग जिम्मेदारी दे दी गई।
किसी को गड़क और आसपास के इलाकों में काम करने वाले डकैतों के गिरोह और उनकी गतिविधियों के बारे में पता करने की ज़िम्मेदारी दी गई। कोई टीम सीसीटीवी कैमरों की स्कैनिंग में लगी। एक टीम गड़क दंपत्ति और दूसरे नाते रिश्तेदारों से पूछताछ कर रही थी, जबकि एक टीम मोबाइल सर्विलांस और उससे जुड़े डेटा खंगाल रही थी। यानी पुलिस की तफ्तीश हर एंगल पर चल रही थी। इस कोशिश में पुलिस को बकाले दंपत्ति के घर पर धावा बोलने वाले कातिलों के कुछ सीसीटीवी फुटेज भी हाथ लगे। अपराधियों के मौके से भागने का फुटेज सीसीटीवी में कैद हो गया था, लेकिन सीसीटीवी तस्वीरों से उनकी पहचान नहीं हो सकी। कातिलों ने घर की कुछ चीज़ें ज़रूर बिखेर दी थीं, लेकिन मामला लूटपाट या डकैती का नहीं भी हो सकता था। कई बार मामले की जाँच को भटकाने के लिए भी कातिल ऐसी हरकतें करते हैं। लिहाजा पुलिस ने दुश्मनी के एंगल से भी मामले को देखना शुरू किया, खासकर इसलिए क्योंकि उसे लग रहा था कि अगर हमलावरों का इरादा सिर्फ़ लूटपाट या डकैती करना होता तो वो इतने लोगों की जान लिए बगैर भी ये काम कर सकते थे। कहीं ऐसा तो नहीं कि इन चार चार कत्ल के पीछे की वजह लूटपाट नहीं बल्कि कुछ और हो। पुलिस ने जाँच के दौरान पाया कि घर में आभूषण, कीमती सामान और नकदी सब हिफाजत से हैं। लेकिन छानबीन के दौरान ही पुलिस को शक हुआ कि इस वारदात के पीछे किसी घर वाले का हाथ हो सकता है। इसके बाद पुलिस जाँच आगे बढ़ी और पुलिस ने बकाले दंपत्ति से फिर से पूछताछ की। उनसे उनके घर परिवार और नाते रिश्तेदारों को लेकर सवाल किए। साथ ही ये भी पूछा कि उनकी किसी से दुश्मनी या लड़ाई तो नहीं है। इस कोशिश में पुलिस को एक अहम बात पता चली। प्रकाश बकाले ने बताया कि उन्होंने दो शादियाँ की हैं। सुनंदा उनकी दूसरी बीवी है, जबकि कातिलों के हाथों मारा गया कार्तिक उनकी दूसरी पत्नी यानी उनका और सुनंदा का बेटा है, जबकि बकाले को पहली पत्नी से भी एक बेटा है, विनायक, जो अलग रहता है, क्योंकि उसकी प्रकाश बकाले सुनंदा और घर के बाकी लोगों से नहीं बनती है। प्रकाश बकाले ने पूछताछ में पुलिस को बताया कि उनकी अपने बड़े विनायक के साथ कुछ रोज पहले प्रॉपर्टी को लेकर लड़ाई भी हुई थी। असल में प्रकाश को बताए बगैर उनके बेटे विनायक ने उनकी तीन प्रॉपर्टीज़ का सौदा कर दिया था और इस बात को लेकर प्रकाश ने विनायक को डांटा था और बहस करने पर उसे देख लेने की धमकी भी दी थी। इस बीच छानबीन में पुलिस को पता चला कि 17 अप्रैल को ही प्रकाश और सुनंदा के बेटे कार्तिक की सगाई हुई थी और घर में कई मेहमान भी आए थे, लेकिन तब भी विनायक यहाँ नहीं आया था। हमले में मारे गए परशुराम हदीमानी, उनकी पत्नी और बेटी भी उनके मेहमान थे। उन्हें अगले रोज अपने घर चले जाना था। असल में हदीमानी परिवार को 18 अप्रैल को ही कोप्पल के लिए ट्रेन पकड़नी थी, लेकिन बदकिस्मती से उनकी ट्रेन छूट गई और वो बकाले दंपत्ति के साथ ही एक रात और रुक गए। लेकिन तकदीर का खेल देखिए कि ट्रेन के छूटने और एक रात के लिए और रुकने के उनके फैसले ने ही उनसे उनकी ज़िंदगी छीन ली।
अब सवाल यह भी था कि यदि कातिलों ने किसी के कहने पर या फिर किसी दुश्मनी के चलते ही इस वारदात को अंजाम दिया तो फिर उन्होंने बकाले परिवार के रिश्तेदार यानी हदीमानी परिवार के तीन लोगों की जान क्यों ले ली? इन्हीं सवालों के बीच अब पुलिस ने प्रकाश बकाले के बड़े बेटे विनायक के मोबाइल फोन की जांच शुरू कर दी। पुलिस ने जब उसके मोबाइल की सीडीआर निकलवाई तो पता चला कि हाल के दिनों में उसकी कुछ खास नंबरों पर रह रहकर कई बार बातचीत हुई थी। इनमें से दो मोबाइल नंबर ऐसे लोगों के थे जिनका पहले से ही क्रिमिनल रिकॉर्ड था, बल्कि एक तो इलाके का हिस्ट्री शीटर था। विनायक के फोन के जरिए पुलिस उस सुपारी किलर तक जा पहुंची जिसके साथ इस कत्ल की वारदात के लिए पैंसठ लाख में सौदे की बात हुई थी। जैसे ही पुलिस के हाथ सुपारी किलर लगा तो साजिश की गुत्थियां खुद ब खुद खुलती चली गईं। अब पुलिस ने एक तरफ बकाले परिवार के बड़े बेटे विनायक को हिरासत में लिया। थोड़ी पूछताछ के बाद ही पूरी कहानी साफ हो गई, जो कि बेहद हैरान करने वाली थी। ये कत्ल ना तो किसी लूटपाट का नतीजा था और ना ही कुछ और, बल्कि इस वारदात के पीछे खुद घर का बड़ा बेटा विनायक ही था। उसने ही अपने पिता प्रकाश बकाले, सौतेली मां सुनंदा और सौतेले छोटे भाई कार्तिक के कत्ल की सुपारी दी थी। पुलिस की पूछताछ में अपना जुर्म कबूल कर लेने के बाद विनायक ने पुलिस को बताया कि उसने इस काम के लिए पूरे पैंसठ लाख रुपए की सुपारी दी। एडवांस के तौर पर दो लाख रुपए दिए थे, जबकि बाकी रुपए काम पूरा हो जाने के बाद देने थे। असल में विनायक अपने पिता के साथ प्रॉपर्टी को लेकर हुई झगड़े की वजह से काफी नाराज था। एक तो उसे लगता था कि उसके पिता प्रकाश अपने छोटे बेटे कार्तिक को ज्यादा प्यार करते हैं। ऊपर से उसे यह भी लगता था कि प्रकाश का व्यवहार उनके साथ भेदभाव से भरा है। विनायक ने कातिलों को सुपारी देने के साथ ही यह भी साफ कर दिया कि उन्हें घर में मौजूद तीन लोगों के जान लेनी है, जिनमें दो उसके माता-पिता हैं, जबकि एक भाई। सुपारी किलर को विनायक ने बाकायदा न सिर्फ घर का नक्शा समझा दिया था, बल्कि उसे यह भी अंदाजा दे दिया था कि घर में केवल तीन लोग ही मौजूद होंगे। लिहाजा फिरोज ने जो जानकारी मिली थी उसके मुताबिक ही अपनी प्लानिंग की, मगर यहां गड़बड़ी हो गई। कार्तिक के सगाई की तैयारी के लिए परशुराम और लक्ष्मी कोप्पल से आए थे। शहर के चन्नम्मा सर्कल के पास दासरोनी में स्थित घर की पहली मंजिल पर परशुराम, लक्ष्मी और आकांक्षा सो रहे थे। बदमाशों ने खिड़की का शीशा तोड़कर तीनों की हत्या कर दी। शोर सुनकर ग्राउंड फ्लोर पर सो रहा कार्तिक उन्हें देखने गया तो बदमाशों ने उसकी हत्या कर दी। हत्या करने के बाद बदमाशों ने प्रकाश और सुनंदा का दरवाजा भी खटखटाया, जिन्होंने अंदर आने से इनकार कर दिया और मदद के लिए पुलिस और पड़ोसियों को बुलाया। परशुराम हदीमानी, उनकी पत्नी और बेटी तो यूं ही मारे गए, जिनका दूर दूर तक बकाले परिवार में चल रही इस लड़ाई से कोई लेना देना नहीं था। वो सगाई में शामिल होने पहुंचे थे और अगले रोज सुबह उन्हें वापस घर लौट जाना था। इसके बाद पुलिस ने विनायक की निशानदेही पर एक कर उन सारे सात लोगों को गिरफ्तार कर लिया, जिन्होंने सुपारी लेकर कत्ल की इस वारदात को अंजाम दिया।
इन कातिलों में कुछ का ताल्लुक Karnataka से है, जबकि कुछ का गोवा और कुछ का महाराष्ट्र से। इसमें गदग शहर के फैरोज काजी, गदग के जिशान काजी, मिराज के साहिल काजी, सोहेल काजी, मिराज के सुल्तान शेख, महेश सलोनके और वाहिद बेपारी इस घटनाक्रम में शामिल हैं। इन सभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। काउंसिल उपाध्यक्ष सुनंदा का सौतेला बेटा विनायक बकाले इस मामले का मुख्य आरोपी है। उसने ही हत्या की सुपारी दी थी। विनायक बकाले ने फैरोज काजी को पैंसठ लाख रुपए में सुपारी दी थी। उसने दो लाख रुपए एडवांस दे दिए थे। पिछले दिनों पिता प्रकाश बकाले और बेटे विनायक के बीच व्यापारिक विवाद हो गया। कुछ महीने पहले विनायक ने अपने पिता प्रकाश को बताए बिना कुछ संपत्ति बेच दी थी। इसी पृष्ठभूमि में प्रकाश बकाले ने विनायक के व्यवहार से तंग आकर झगड़ा कर लिया। विनायक ने संपत्ति बेचने का विरोध करने पर पिता प्रकाश, सौतेली मां सुनंदा और भाई कार्तिक को मारने की योजना बनाई थी। कातिलों को गिरफ्तार करने बाद उनसे हुई पूछताछ में पुलिस को पता चला कि हदीमानी परिवार के तीन लोगों का कत्ल तो उनसे धोखे में हो गया और जब कत्ल के दौरान बकाले दंपत्ति शोर मचाने लगी तो उन्हें मौका ए वारदात से भागना ही ठीक लगा। वो फौरन मौके से भागे और अपनी गाड़ी तक पहुंचने से पहले घर के पास एक नाले में ही कत्ल में इस्तेमाल किए गए हथियार फेंककर फरार हो गए। अब सब आरोपी जेल के अंदर है। मामले की जांच करने वाले कर्मियों को पांच लाख रुपए का इनाम देने की घोषणा की गई है। आज की कहानी आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना। क्राइम की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही दिल दहला देने वाली कहानियों के लिए हमारे साथ लगातार जुड़े रहें।